पुले सब्तों से बोलता हुआँ मनिस्तेवारी ने उसको खुले चाली से अब सबसे नेवाधर करूगा उसको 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 और सहाम तक लब तारी चाहिए तो चाहिए कानपूर के गाउं में संत रविदास की प्रतिमा खंडित होने से बड़ा बवाल मच गया जबंगो दुबारा मारपीट और फाइरिंग करने के विरोध में दलित समाज आक्रोशित हो गया जनकारी के मताबिक कानपूर के थाना साहड अंतरगर पहिवा गाउं में बुद्ध कथा का आयोजन किया जा रहा था जिसमें भारी संख्या में श्रत धालू मौजूद थे आरोप है कि कुछ दबंगो ने दे रात लाठी डंडो के साथ हमला बोल दिया इसमें कई लोग घायल हो गए आरोप है कि दबंगो ने फाइरिंग भी की और संत्र विदास की प्रतिमा को खंडित कर दिया इससे दलित समाज में आकरोश बढ़ गया यहां पे सर बुद्ध कता चल रहे थे नो दिवसी रखे गए थे चार दिन हो चुके थे चार चौतर दिन रात को ब्रामणों के कुछ लोग आ करके अज्यात लगबक जानकारी में पंदरा सी बीस लोग थे और बाके अज्यात लोगों ने आकर यहां हमला कर दिया जो हमारे साउंड सर्विस वाले लोग थे बच्चे लोग या बज़ूर के मलब लड़के चार च्छे लोग वो लोग सो रहे थे उनको राड और टंडो से पीटा करने के बाद में सर्व जब जाना कि यह लोग जान गए हैं तो इन्हों ने फाइरिंग किया और फाइरिंग करने के बाद में यहां पे गोली चलाई कम से कम चार राउंड है और मार पिट किया था चंद बार मिस्रा आसूती बार ही यह लोग कहां के हैं पाइवा के हैं कुछ पस्यावा के हैं कुछ रार के हैं क्या गटना किया था मार पिट की थी तोड़ भोड की बोली चली वारदात बलड भी मिली बवाल की सूचना पर पुलिस के अधिकारी भारी पुलिस पाल और पिएसी के साथ मौके पर पहुँचे अधिकारियों ने संत्र विदास की खंडित प्रतिमा को हटवा कर नई प्रतिमा लगवा दी है सार थाना चेतर के पहेवा गाउं से थाने पर सूचना दी गई कि वहाँ पे कुछ लोगों के द्वारा संत्र विदास जीत की प्रतिमा तोड़ दी गई है और साथ में दो-तीन लोगों के साथ मारपीट की गई है ये भी सूचना दी गई कि जो लोग आये थे उन लोगों ने फैरिंग की है पूरी घटना को ततकाल गंभिरता पुरवक लिया गया वहाँ पे घटना स्थल की जाच की गई संत्व रविदाश जी की जो है प्रतिमा वहाँ पे नई लगा दी गई है और अस्थानी व्यक्तियों के मदद से वहाँ पे इस्थिती को नियंतर्ण में किया गया है प्रत्म सूचना रिपोर्ट दर्ज की गई है साथानी में 147, 149, 149, 323, 504, 427, 395, 295, 295, 8, 336 इस मामले में पुलिस ना आरोपियों को चुन्हित कर लिया है और तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है पुलिस कह रही है कि कोशिश है कि भविशे में ऐसी कोई घटना ना हो सके हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन दबा लिजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंड बॉक्स में देना मतने को प्रतिक्राइब कर दो कर देदेगा